नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका youth agriculture के एक और नए वीडियो में। किसान साथी, बहुत सारे ऐसे किसान बंधु हैं जिनका सवाल रहता है तंबाकू की खेती होती कैसे है, कहां-कहां होती है तंबाकू की खेती और तंबाकू की नर्सरी कब लगाई जाती है। तो हमारे पीछे आप देख सकते हैं तंबाकू की नर्सरी लगभग तैयार है। हालांकि ये थोड़े एक्टिव किसान हैं, जो एक्टिव किसान है ना वो समय से पहले ही अपने कार्य को कंप्लीट कर लेते हैं और इनकी नर्सरी ऑलमोस्ट लगभग दूसरी नर्सरी के लिए तैयार हो चुकी है। लेकिन बहुत सारे किसान बंधु अभी नर्सरी लगा रहे हैं और काफ़ी सारे किसान बंधु की नर्सरी अब जर्मिनेट भी हो रही है। नर्सरी में क्या समस्याएं आती है, कैसे खेत की मिट्टी की तैयारी होती है, सारी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक और किसान हित में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। किसान बंधु, तंबाकू की खेती एक थोड़ा लीक से हट करके कही जाने वाली खेती है। वैसे तो इसका कोई अच्छा परिणाम निकल करके सामने नहीं आता। तंबाकू से बनता सिगरेट है, तंबाकू खाने से कैंसर तक की बीमारी होती है, लेकिन फिर भी तंबाकू की फसल एक ऐसी खेती है जिसको करके किसान बंधु, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो कि अपना जीवन यापन चला रहे हैं। काफ़ी तगड़ी अच्छी खासी मुनाफा एक टाइम पे ज़्यादा जो इनकम बोलते हैं ना, एक ही बार इसको बेचा और अच्छी खासी मोटी रकम कमा लिया। नर्सरी इसकी लगाई जाती है, अभी सितंबर का महीना चल रहा है और सितंबर के शुरुआत से लेकर के लास्ट तक किसान बंधु इसकी नर्सरी लगाते हैं। कुछ किसान बंधु पहले, कुछ किसान बंधु थोड़े बाद में इसकी नर्सरी लगाते हैं। नर्सरी जब लगाते हैं तो इसको कई सारी समस्याओं से जूझना पड़ता है। देख सकते हैं आसमान से इंद्रदेव कभी भी बरस सकते हैं और इससे ये जो पौधे हैं ना, इनको गलने की जो गलन होती है ना प्लांट में, खास करके छोटे जब ये नाजुक अवस्था में होते हैं तो ये गल जाते हैं। इससे बचाव हेतु समय समय पे फंगिसाइड का प्रयोग करना पड़ता है। विशेष करके किसान बंधु इसमें एमी स्टार जो कि सिजेंटा कंपनी की दवा है उसका प्रयोग करते हैं। उसके स्प्रे से इस पौधों को, इन पौधों को बचाया जाता है। अब ये जो हमारे पीछे आप नर्सरी देख रहे हैं ना, ये लगभग 25 दिन एक महीने का हो चुका है। तो जब इसकी ये अवस्था हो जाती है, यानी कि ये जो दो चार पत्तों के हो जाते हैं, तो ये काफ़ी घने होते हैं। देख सकते हैं काफ़ी घने होते हैं ये, और इनको निकाल करके एक बार फिर से दूसरे नर्सरी में शिफ्ट किया जाता है। जैसे कि किसान बंधु इसके लिए फिर से एक बार इसी तरह से बेड बनाते हैं, बेड तैयार करके और इसको एक बार फिर से दूसरे जगह पर प्लांट किया जाता है। प्लांट कैसे किया जाता है इसकी भी वीडियो मैंने पिछले बार भी बनाया था और मैं आपको बता दूँ कि ठीक इसी तरीके से बेड बनाया जाता है। एक कांटी या फिर लकड़ी की सहायता से उसमें छोटे-छोटे होल किए जाते हैं और फिर इन प्लांटों को उसमें डाल दिया जाता है। उसके पश्चात जब वो प्लांट 20-25 दिन के हो जाते हैं फिर उनको खेतों में लगाया जाता है। अब मिट्टी की तैयारी कैसे होती है किसान बंधु, ये ऐसी खेती है ना, ये हालांकि तंबाकू की खेती है, लेकिन इस कैंसर की खेती को लोग करने से पहले अपने खेतों में जैविक खाद का प्रयोग करते हैं। बिना सड़ी हुई गोबर को खेत में प्रयोग किए हुए आप तंबाकू की खेती नहीं कर सकते हैं। अगर आपने अपने खेत में गोबर नहीं डाला, इसमें मुर्गी की बीट नहीं डाली, तो समझ जाइए आपकी तंबाकू के पत्तों की जो थिकनेस है पतली हो जाती है, वेट नहीं आता, उसमें निकोटीन की मात्रा कम हो जाती है और इसके वजह से आपके तंबाकू का रेट काफ़ी कम मिलता है या फिर आपके तंबाकू किसी काम का नहीं रह जाता। ये मिट्टी की तैयारी करते वक्त आपको अपने खेत में भर भर के गोबर का प्रयोग करना होता है। उसके अलावा इसमें किसान बंधु जो सरसों की खल्ली होती है ना, तोड़ी की खल्ली, उसका प्रयोग करते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में। उसके बाद बारी आती है रासायनिक खाद की। बहुत सारे किसान बंधु 100 के जी से लेकर के 150 किलो तक डीएपी का प्रयोग पर एकड़ में करते हैं। उसके अलावा इसमें पोटेशियम का भी प्रयोग होता है, जिंक का भी प्रयोग होता है और यूरिया बाद में किसान बंधु सिंचाई के वक्त इसमें देते हैं। तंबाकू की खेती करने वाले किसान काफ़ी दिल वाले, कलेजे वाले भी होते हैं, क्योंकि तंबाकू की खेती को बहुत सारे परेशानियों से सामना करना पड़ता है। उसके बाद जा कर के तंबाकू की खेती किसान बंधु के लिए सफल खेती कहलाती है। अब इस खेत में तंबाकू की खेती होने वाली है। इसकी मिट्टी को आप देख सकते हैं किस तरीके से इसकी मिट्टी काली पड़ी हुई है। अब इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें कितने ज़्यादा खाद खली का प्रयोग किसान बंधु ने किया है और इसकी जुताई कंटिन्यू होती रहती है। मिट्टी मतलब जो एक्यूरेट तैयारी होती है ना, जो मिट्टी की पूर्ण रूप से तैयारी होनी चाहिए, वो तंबाकू की खेती के लिए किसान बंधु जी जान से मिट्टी की तैयारी करते हैं। नहीं नहीं, इसमें खाद खली का प्रयोग तो होता ही है। दूसरी बात यह है ना कि बहुत सारे किसान बंधु एक बार जब तंबाकू की खेती कर लेते हैं तो फिर वो दोबारा उसमें किसी भी चीज़ की खेती नहीं करते, सीधे अगले साल उसमें तंबाकू की ही खेती होती है या फिर खेत को कम से कम चार महीने के लिए खाली छोड़ा जाता है। उसको चौमास बोलते हैं हम लोग आम भाषा में। तंबाकू की खेती जो होती है वो चार महीने खेत को कम से कम परती छोड़ा जाता है। उससे होता क्या है, हमारी मिट्टी में जीवाणु की संख्या जो होती है ना वो जीवित रहती है। ऑर्गेनिक खाद ज़्यादा से ज़्यादा अपने खेत में डालने की वजह से जीवाणुओं में ज़्यादा से ज़्यादा वृद्धि होती है और जब हम फिर से इसमें तंबाकू की फसल लगाते हैं ना तो वो शानदार होती है। वहीं जो किसान बंधु लगातार कोई ना कोई फसल लगाते रहते हैं और सिर्फ तंबाकू की खेती उस सीज़न में करते हैं ना, उनको अपनी फसल से ज़्यादा मुनाफा नहीं हो पाता है, क्योंकि वो फसल जो होती है उसका जो तंबाकू के पत्तों का वेट है, थिकनेस है, वो पतला रह जाता है, वेट जो है वो हल्की हो जाती है। इसके वजह से उनको ज़्यादा तगड़ी रेट नहीं मिल पाती। तो इतना टफ होता है तंबाकू की खेती। अब बहुत सारे किसान बंधु हमारे पास कॉल करते हैं, ये बात कहते हैं कि हमें भी तंबाकू की खेती करनी है, लेकिन आप जो भी किसान बंधु ऐसा सोचते हैं, तंबाकू की खेती करने के बारे में विचार करते हैं ना, उन्हें इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। क्या आप इस तरीके से कर सकते हैं, क्या आप इतनी मेहनत कर सकते हैं? क्योंकि तंबाकू की खेती में मजदूर तो लगते ही हैं, उनके साथ साथ खुद भी मजदूरों की तरह मेहनत करनी पड़ती है। अगर आपके बस में नहीं है, आपके, आप इसमें सक्षम नहीं है, तो इसकी खेती के बारे में न सोचें। बाकी जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, किसान हित में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।